इनक्यूरेशन, इन्फोर्मेशन, खबर वो जो जटका दे दे नमस्ते दोस्तों, चमतकारी तरीके जो आपका दिमाद तेज करने में मदद करेंगे दिमाद तेज करने के लिए आप अकसर सही खानपान का विकल्प चुनते हैं जिसमें बादाम भी शामिल है सक्रिय मस्तिस्क के लिए बच्पन से ही यहाँ फंडा अपनाया जाता है दिमाद तेज करने के विकल्प हैं लेकिन फिलहाल हम बता रहे है पांच आसान और प्रभावकारी तरीके जो दिमाद तेज करने में मदद करेंगे पहला दिमादी कसरत दिमाद तेज करने का सबसे प्रभावकारी तरीका है दिमादी कसरत इसके लिए आप बच्चों के साथ कोई दिमागी खेल जैसे प्रश्णोत्तरी, सब्ध कोश भरना या सही विकल्प चुनों खेल सकते हैं दोस्तों की मदद से इस तरह के खेल खेले जा सकते हैं यह बच्चे की यादास को बढ़ाने के साथ ही याद रखने की इच्छा भी बनाए रखेगा दूसरा नई भाषा, बच्चों को कम उम्र में भी नई भाषाओ का ग्ञान होने से उनका दिमाग ऐसे बच्चों की तुलना में तेज चलता है जो केवल एक ही भाषा जानते हैं, इस तरह से बच्चे में और भी योग्यताय विक्सित होती है तीसरा, खेल कूद बच्चे के जितने स्फूर्तिले होते हैं, उनका दिमाग उतना ही तेज और सक्रिय होता है इस तरह से बच्चों के दिमाग में ऑक्सिजन का प्रवाह भी सही होता है, जो उनके दिमाग के लिए बहुत अच्छा होता है चौधा, कलाक मक्ता, बच्चों का कला के प्रती रुजान दिमाग को विक्सित करता है और नई चीजों के सीखने में मदद करता है इस प्रकार बच्चों के कलपना सिलता में भी वृद्धी होती है और वे बहु आयामी सोच सकते हैं तीसरा, गणित, जी हाँ, बच्चपन से ही बच्चों को गणित का अच्छा अभ्यास होना उसके दिमाग को तेज करने में मदद करता है यही कारण है कि जिन लोगों की गणित में सही रुजी होती है वे अन्य लोगों की तुलना में ज्यादा बुद्धिमान होते कि ओके दोस्तों नमस्ते अगर आपको मेरा यह विलियो पसंद आया है तो सब्सक्राइब शरूर करें ओके बाई थैंक्स फोर वाचिंग कि अग्युक्त